Hello everyone, welcome back to my another video. तो जी आज फिर मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही ज़्यादा अच्छी वीडियो, तो जो की है हमारे वेस्ट मटेरियल को लेकर। तो जी जैसे अगर आपने चैनल पे नए हो तो आपको देखिए थोड़ी सी समझने में दिक्कत होगी, बट अगर आप मेरे से जुड़े हुए हैं, डेली में वीडियोस देखते हैं तो आपको पता ही होगा कि हमारी वीडियोस होती हैं ज़्यादा वेस्ट मटेरियल पर ही। तो तो जी ये सारा देखिए बस दिवाली के जो भी चले हुए क्रैकर्स हैं, तो काफ़ी बड़े बड़े शॉर्ट्स हैं, तो जी आज इनका ही हमारा DIY है। तो जी इस तरह एक प्लास्टिक का ढक्कन लिया है। तो अक्सर ये वाले ढक्कन कंटेनर होते हैं हमारे खाने पीने के सामान, जैसे हम जोमेटो वगैरह से मंगाते हैं, तो ये देखिए काफ़ी कंटेनर हमारे किचन में इकट्ठे हो जाते हैं। तो उनको फेंकने की बजाय आप रिसाइकलिंग कीजिए, काम में लीजिए। और फ्रेंड्स इस तरह जी अब इस पे मैं पेंट कर रही हूँ और मेरा पेंट है ये देखिए शाइन वाले कलर्स हैं और मेटेलिक कलर्स हैं, तो इसमें ये पैरेट कलर है, काफ़ी अच्छा कलर होता है, एक्रेलिक पेंट जैसे ही पेंट होते हैं, लॉन्ग स्टे होते हैं, जल्दी से हटते नहीं, कोई भी चीज़ से उतरते नहीं। तो जी ये आ, हमारे ढक्कन पे पेंट कर दिया है। और अब जो ये कार्डबोर्ड ट्यूब्स हैं जो सिक्सटीन या हंड्रेड शॉट्स होते हैं क्रैकर्स के, तो उनके अंदर ये निकलती हैं जी। तो इतनी प्यारी लगी कि मैंने ना दिवाली का अब की कबाड़ बिल्कुल भी नहीं फेंका और मैंने घर के काफ़ी सारी ऐसी होम डेकोर की चीज़ें बनाई हैं, आप सबको बहुत पसंद आई हैं, काफ़ी वीडियो अपलोड की हैं चैनल पे। आ, तो जी अब ये सारी कार्डबोर्ड ट्यूब्स है, देखिए चले हुए पटाखों के अंदर निकली हुई, तो एक बार तो ये काली हो रही हैं। इन पे आप जैसे जैसो वगैरह या वाइट एक्रेलिक पेंट अगर सबसे पहले कीजिए, बट जी मेरा ये कलर इस तरह का है मेटेलिक कलर की एक कोड में ही सारा हाइड हो रहा है, जो भी चले हुए पटाखों का ये कालापन सा है जो सारा ही देखिए हाइड हो गया है। तो मेरे को ज़्यादा कलर करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, एक कोड से ही मेरा काम बन गया और थोड़ा ही कलर फिर मेरा ये लगा। तो ये देखिए जी अब है ऑरेंज कलर, ये भी इन कलर्स पे फ्रेंड्स मैंने अब की दिवाली पे सारे ही जो भी DIY किए थे, कैंडल होल्डर वगैरह बनाए थे, तो उन पे मैंने तकरीबन मेटेलिक कलर ही यूज़ किए थे, क्योंकि ये काफ़ी शाइन वाले कलर होते हैं और बहुत सुंदर लगते हैं। तो जी अब ये सूख चुके थे, सारों पे मैंने कर लिया। और अब जी ये बड़े वाले जो क्रैकर्स चलाए थे तो बच्चों को तो पता ही होगा, तो ये जी उन पे उस वो भी हम यूज़ करेंगे। तो एक ये बड़े वाला लिया है और इसको पेंट कर दिया, इसको हम लगाएंगे सेंटर में। तो सेंटर में ग्लू गन से हम ये काम करेंगे। ग्लू गन भी काफ़ी अच्छी होती है फ्रेंड्स, एक बार हम ले आते हैं तो ये हमारी जल्दी से ख़राब नहीं होती, बस हमें स्टिक ही, ग्लू स्टिक ही लानी पड़ती हैं।
तो जी जो DIY करते हैं, क्राफ्टिंग का काम करते हैं तो उनके पास तो ये होनी ही चाहिए। और अब जी अब हम इनको इस तरह स्टिक कर देंगे अच्छे से गरम गरम से। ये जब ग्लू चलती है तो मतलब अच्छा जोड़ इससे लगता है। तो इस तरह जी बस पाँच या छः साइडों में मैं लगा दूँगी तो ये मेरा बहुत ही प्यारा एक किचन का ऑर्गेनाइज़र बन जाएगा ज़ीरो कॉस्ट में। यही चीज़ें जी अक्सर हम फेंक देते हैं, उनको थोड़ा सा दिमाग लड़ाकर अगर हम यूज़ में लेते हैं तो वो हमारी बहुत ही ज़्यादा अच्छी होम डेकोर की चीज़ें उनसे बन जाती हैं। तो जी सारी स्टिक कर दी हैं और अब मैं बताती हूँ आपको किस काम के लिए यूज़ में लिया है मैंने इसको। तो जी इस तरह क्या करेंगे फ्रेंड्स, सारे देखिए ग्लास होल्डर हमारा बन गया है, सेंटर में नाइफ़ वगैरह फोक वगैरह इस पे हम लगा देंगे। और ये देखिए जी कितना प्यारा हमारा ये बन चुका है। अब जी बारी आती है दूसरे DIY. तो जी सेम यही हमने कार्डबोर्ड ट्यूब्स ली हैं, तो इनको देखिए जी दो हिस्सों में डिवाइड कर लिया क्योंकि मुझे ना थोड़ी छोटे साइज में चाहिए थी, तो इनको कटर से ईज़िली हम दो पार्ट में कर लेंगे। अब जी इधर विम लिक्विड हमारे किचन में ही होती है, सारा मैंने आपको बताया है, कबाड़ी यूज़ किया है जी, कुछ किचन का कुछ पटाखों का। तो ये विम लिक्विड का जो सॉरी विम सोप का जो ये टब आता है साबुन का, तो वो लिया है। तो ये भी काफ़ी इकट्ठे हो ही जाते हैं हमारे घर में। तो इस पे जी थोड़ा सा कलर करने की ज़रूरत नहीं थी क्योंकि पैरेट कलर में था, ये बहुत सुंदर लग रहा था। तो मैंने बस इसको थोड़ा सा लेस से डेकोर किया है और मोटी लेस पड़ी थी मेरे पास, तो वो थोड़ा सा पीस मैंने ग्लू गन से अटैच कर दिया। इधर जी अब क्या करना है, सारी जो ट्यूब्स हैं इनको जोड़ दिया है मास्किंग टेप से। मास्किंग टेप है इजीली हमें कोई भी शॉप पे मिल जाती है, तो इसको पेपर टेप या मास्किंग टेप कहते हैं। और जी अब क्या करेंगे, इस पे एक्रेलिक पेंट भी इजीली हो जाता है, काफ़ी अच्छा होता है इस पर। तो जी सारों से मैंने कार्डबोर्ड ट्यूब्स जोड़ी हैं। अब इनको देखिए इस टब के अंदर हमने स्टिक कर दी हैं ग्लू गन से, और थोड़ा सा हम इसको मिरर वगैरह से डेकोर कर देते हैं। तो जी देखिए ये हमारा पेन होल होल्डर कलर वगैरह बच्चों की कितनी प्यारी चीज़ बन गई है। देखिए फ्री में हमारा इसमें क्या लगा है, कुछ नहीं फ्रेंड्स, बस हमारे इसमें थोड़े से कलर लगे हैं। तो जी आगे बढ़ते हैं तीसरा DIY. तो ये भी जी देखिए चले हुए क्रैकर्स ही हैं इस तरह के, देखिए। तो ये मैं बहुत ही प्यारा लगा मुझे, ये देखते ही जब मैं फेंकने लगी मुझे एकदम से आइडिया आया कि मैं एक ना बहुत ही अच्छी लेडीज़ के काम की चीज़ है, इनसे मैं बनाऊंगी। तो फिर मैं सारे के सारे उठाकर मैंने एक बड़े सारे कार्डबोर्ड में, कार्डबोर्ड बॉक्स में डाल दिया इनको, और आपके साथ साथ प्यारे प्यारे आइडिया शेयर कर रही हूँ। तो इधर जी कार्डबोर्ड का पीस लिया है सर्कल में छोटा सा, और अब ना इसके ऊपर हम कोई भी चमकीला सा कपड़ा है वो हम लगा देंगे। तो थोड़ा सा पीस पड़ा था मेरे पास, ये देखिए, तो ये काफ़ी सुंदर था, पिंक कलर में था। और अब इसको क्या करना है, सुई धागे से इस तरह आ, हम छोटा छोटा कच्चा टाका सा ऐसे करके और लास्ट में नोट सा लगा देंगे तो सारा कस्सा जाएगा फ्रेंड्स। तो कवर पे ना अच्छी तरह ये सर्कल पे चढ़ जाएगा। या फिर ना आपको ये थोड़ा सा झंझट लगता है तो आप ग्लू गन से भी इसको स्टिक कर सकते हैं। तो वो भी जैसे आपको सही लगे, दोनों आइडिया ही मैंने आपको बता दिए हैं। तो ये देखिए जी, बस अब लास्ट में इसको कस दूंगी और ये सर्कल पे अच्छे से हमारा चढ़ जाएगा। तो ये देखिए दूसरी साइड कितनी प्यारी लग रही है। अब हमने क्या करना है, जो ये लिया है ये इस पे मैंने ना लेस चढ़ा दी। आप इस पे ना स्पार्कल वो जो ग्लिटर शीट आती है वो भी आप चिपका सकते हो और आप इसको पेंट भी कर सकते हो। ये आपके पास थ्री ऑप्शन है। और अब जी ग्लू गन से बस सेंटर में अटैच कर देंगे इसके ऊपर सर्कल के। तो ये देखिए जी हमने इस पर अटैच कर दिया है। बहुत प्यारी चीज़ बनेगी। आप लास्ट में बोलोगे सच में ये चीज़ें हर घर में होनी चाहिए लेडीज़ के पास। और अब जी ऊपर से ना इसको बंद करना है, तो मेरे पास ना ये थी सिंदूरदानी लकड़ की बनी हुई, काफ़ी अच्छी है, तो मैंने ऊपर ही इसके ये लगा दी। जब ज़रूरत होगी तो मतलब ढक्कन ही ऊपर का खोलना पड़ेगा। तो जी लीजिए ये बन गया हमारा बैंगल स्टैंड, कितना प्यारा। हम अपने ड्रेसिंग पे इसको रखेंगे तो ड्रेसिंग की शोभा भी बढ़ेगी। और ये देखिए कितना प्यारा क्यूट सा, हमारे कितनी लाख की चूड़ियाँ हैं, कड़े हैं, इसमें आ जाती हैं। और ये देखिए कहीं लड़खड़ाता नहीं, बढ़िया एकदम स्ट्रेट हम इसको अपने ड्रेसिंग के पास रख सकते हैं। तो कितना प्यारा जी बन चुका है ये देखिए, चले हुए क्रैकर से, जमा बेकार से। और अब फ्रेंड्स हमारा चौथा DIY देखिए, इस तरह के ये भी जी बड़े वाले शॉर्ट्स होते हैं जो शादियों में चले हुए, तो उनके अंदर ये ये चीज़ भी निकली है। तो जी फ्रेंड्स बड़े बड़े शॉर्ट्स होते हैं, काफ़ी महंगे होते हैं, तो उनको भी जी काफ़ी मतलब जुगाड़ कर कर ऐसे बनाया होता है। तो उनमें काफ़ी कार्डबोर्ड देखिए बहुत सुंदर अच्छा अच्छा होता है, जो मतलब फेंकने का बिल्कुल कोई फ़ायदा नहीं। तो जी ये देखिए मैंने इससे एक आ, ये वीडियो अपलोड की हुई है। एक मैंने कॉम स्टैंड सा बनाया है, इसमें हम अपने मेकअप के ब्रश वगैरह साइडों में लगा सकते हैं। और एक मैंने ना अपना ब्रश स्टैंड बनाया है, ये पेंटिंग के ब्रश हैं जो इधर उधर रुलते फिरते थे, तो इनको बस मेटेलिक कलर से डेकोर किया है। और ये इनके नीचे मैंने यही चीज़ लगाई है जो मैं अभी आपको दिखा रही हूँ। जो ये देखिए हमारी कार्डबोर्ड के जो सर्कल है, तो आ, अब इनसे हम करने वाले हैं जी, इनको सेम ही मेटेलिक कलर लिया है, इनको पेंट कर देंगे। तो ऑरेंज पेंट कर दिया मैंने इसको। देखिए, बस आप जैसो वगैरह या वाइट एक्रेलिक पेंट पहले लगाइए। अगर आपको लगता है कि नीचे से अच्छे से नहीं मतलब हमारा कार्डबोर्ड हाइड मतलब दिख रहा है तो या फिर आप इसी कलर का दूसरा कोड कर दीजिए, वो आपका, आप पे डिपेंड करता है। तो जी ये देखिए दोनों कलर बहुत प्यारे हैं। तकरीबन मैंने इन कलर का ही ज़्यादा यूज़ किया है। तो अब जी ये दोनों कलर हो चुके और थोड़ा थोड़ा ऊपर से मैंने आ, कलर किया नहीं। अब इनको क्या करना है, कोई कार्डबोर्ड का सर्कल पीस काटा है और एक साइड से बंद कर देंगे। तो जी ग्लू गन से अटैच कर दिया था इनको। और अब जी मास्किंग टेप से साइडों, साइडें भी इसकी बंद कर देते हैं। और उसके बाद अगर हमें लगेगा भी कुछ ये कोने वगैरह दिख रहे हैं तो हम यही पेंट कर कर इसको भी जो पेपर टेप हमारी दिख रही है मास्किंग टेप, उसको भी कलर कर देंगे। तो फ्रेंड्स इस तरह जी ये कबाड़ है, देखिए हम घर बैठे छोटा मोटा बिजनेस कर सकते हैं इन चीज़ों से। देखिए ये चीज़ें हैं, बस कबाड़ होता है, हमारे घर में ही होता है, कोई मार्केट से कुछ लाने की ज़रूरत नहीं, पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं। और जी अब देखिए हमने इसके ऊपर लेस डेकोर कर दिया, ये लेस का रोल भी एक बार ही ख़रीदा है और मैं इसको बार बार यूज़ करती हूँ। सिक्सटीन का ये फ्रेंड्स सिक्सटीन का ये था रोल और देखिए मैंने बहुत सारी चीज़ें इससे बनाई हैं। अब जी बेकार पड़ी थर्मोकोल, वो भी अक्सर हम फेंकते ही हैं। तो जो हमारे फ्रिज है या देखिए नई चीज़ों में निकलती हैं, टीवी फ्रिज लेते हैं तो उसके पीस मैंने छोटे छोटे करके अंदर डाल दिए। अब जी साइडों में से इस तरह थ्रेड लिया है डबल या कोई वायर ले लीजिए, तो इस तरह देखिए चार नुकड़े हमने इस तरह में से धागा निकालना है और फिर चारों नुकड़ों का धागा इस तरह पकड़ के सेंटर में गांठ लगा देंगे, नोट लगा देंगे। तो ये अभी आपको पता लगेगा आगे ये हमारी बन जाएगी जी हैंगिंग बास्केट्स, जो अक्सर फूलों वालों की दुकानों पे बहुत ज़्यादा कॉस्टली मिलती हैं। तो मेरे पास काफ़ी सारे फूल फ्लावर की कलियाँ पड़ी थी ऐसी रुलती हुई, तो उनका आज reuse हो गया। और इस तरह एक फट टूटा हुआ ग्रास वाला मैट था, तो उसका भी आज मैंने इधर reuse कर दिया। इनका यूज़ करके मैंने प्यारी प्यारी दो बास्केट बना दी। तो देखिए जी आप इस तरह मैं बता रही हूँ आपको कि हम अपना कोई भी छोटा मोटा देखिए बिजनेस शुरू कर सकते हैं। काम का कोई फ्रेंड छोटा या बड़ा नहीं होता, काम काम ही होते हैं। तो इस तरह देखिए जी बस थर्मोकोल के ऊपर हम इन सबको इस तरह लगा देंगे और फिर ऊपर से जहाँ हमें खाली स्पेस लगेगा वहाँ पे हम ये जो मेरा ये मैट था ग्रास वाला तो इसकी पत्तियाँ सी मैंने लगा दी हैं। तो बिल्कुल हाइड हो गई है थर्मोकोल और देखिए दोनों, और मैंने बाहर बालकनी में देखिए आप लगा दी हैं, दोनों बहुत प्यारी लग रही हैं, ये देखिए जी, और इसकी प्रॉपर अभी जगह मैं बनाऊंगी क्योंकि ऑलरेडी ही मेरी बास्केट्स वहाँ बाहर लगी हुई थी। बहुत प्यारी लग रही है फ्रेंड्स, देखिए इस तरह हम हमने कार्डबोर्ड के देखिए जो रोल होते हैं, टेप रोल भी होते हैं सेम, उनसे भी ऐसे ही हैंगिंग बास्केट बना सकते हैं। अब जी इधर बारी आती है फ्रेंड्स, ये है बड़े वाले अनार जो चलाए थे उनका डिब्बा, देखिए कितना सुंदर है, चमकीला सा, तो काफ़ी मजबूत है। और ये फिर वही रोल आ गए जी, तो दो इनका भी हमारा फिफ्थ DIY है। तो इनको भी फ्रेंड्स बस बंद करना है सेम पहले वाले की तरह, तो इनको बंद कर देंगे नीचे से कार्डबोर्ड लगाकर। और देख तो जी बस सेम वैसे ही पेंट करना है, वो आप अपनी इच्छा के अकॉर्डिंग कर लीजिए। अब जी इधर क्या करा है, मेरे पास ना एक टसल वाली लेस थी, तो देखिए वो मैंने लगा दी। ज़रूरी नहीं आप ऐसी ही लगाइए, कोई भी लेस है आपके पास वैसे ही जैसे आपके दिमाग में आता है, अपने थॉट्स अपने आइडियाज़ वैसे आप डेकोर कर लीजिए। अब जी अंदर भी हम इसके पेंट कर देंगे। और ये थोड़ी सी मेरे को कसर लग रही थी अभी, तो मैंने एक राउंड इसी मोटी वाली लेस का भी कर दिया, क्योंकि ये चीज़ मतलब मैं थोड़ा सा डिफरेंट बनाने जा रही हूँ। तो इस तरह जी रेडी हो गई है और आप दूसरी भी रेडी कर लेंगे। तो थोड़ा सा पीस एक लेस का था सितारों वाला, तो एक ऑरेंज हो गया है और एक हो गया है हमारा पैरेट कलर का। अब अंदर भी कलर कर देते हैं, और आप चाहो तो कोई कपड़ा भी अंदर लगा सकते हो, बट ये इजी है, बस हम पेंट ही कर देंगे अंदर की तरफ। तो जी इस तरह की दो हमारे पीस रेडी हो गए। अब क्या करना है जी, इस तरह की मेरे पास चुनरी पड़ी थी, तो ये माता की चुनरी काफ़ी इकट्ठी हो जाती हैं जी, क्योंकि हर बार जब नवरात्रे आते हैं नई नई लेकर आते हैं, तो पुरानी वाली का आ, कुछ मतलब इस तरह मैंने यूज़ किया, क्योंकि मैं जो बनाने जा रही हूँ वो भी जी शगुन की चीज़ ही है जो हमारी बन रही है। तो इस तरह देखिए जब फ्रूट्स वालों से हम फ्रूट लाते हैं तो भी ऐसी ही देखिए चुनरियाँ सी होती हैं लगी, क्योंकि वो भी वहाँ से हम शगुन का ही सामान लेते हैं। जैसे कोई मैरिज की टोकरी फ्रूट की लेके जाते हैं या कोई रिंग सेरेमनी या कोई फंक्शन की, तो इस तरह शुभ की चीज़ में हम इन चुनरी का यूज़ कर सकते हैं। तो जी ये बन गई जी शगुन की चीज़। तो देखिए जी आलमंड इसमें मैंने बादाम डाल दिए, ड्राई फ्रूट्स। और अब दूसरे में मैंने, मेरे पास एक और चुनरी थी फटी हुई थी, देखिए जयपुरी स्टाइल में, तो वो लगा दी है अंदर की तरफ ग्लू गन से, और एक येलो कपड़ा है चमकीला सा, तो इसमें भी लगा दिया है। और ऊपर से देखिए ये हमारी पोटली टाइप बन गई। तो फ्रेंड्स ये किसी को गिफ्ट देते हैं इस तरह देखिए ड्राई फ्रूट्स, तो कितनी प्यारी हमारी देखिए पोटलियाँ बनकर रेडी हो गई हैं, कितनी सुंदर लग रही हैं। तो इनको देखकर कोई अंदाज़ा लगा सकता है कि ये चीज़ हमारी कबाड़ से बनी है। तो फ्रेंड्स देखिए है ना कितनी हैरानी वाली बात कि जो हमारा कबाड़ है, जो हमने फेंकना था और उसी से ही हमने कबाड़ से जुगाड़ कर दिया। तो जी कितनी प्यारी बन गई। देखिए चारों दो हमारी हैंगिंग बास्केट्स बन गई और होम डेकोर की और दो हमारी शगुन की प्यारी प्यारी चीज़ें बन गई। तो जी अब बारी आती है इधर जो चमकीला सा हमारा ये डिब्बा है अनार का, तो उस पर भी जी इस तरह का एक चमकीला सा कपड़ा ही लगाएंगे, पिंक या रेड कोई से कलर येलो आपके पास है, बट हो फ्रेंड्स थोड़ा सा ऐसा मतलब अट्रैक्टिव सा लगे तो इसको ग्लू गन से लगा सकते हैं। और आप जो हमारी डबल साइडेड एक टेप आती है ना, उसकी गम अच्छी होती है, तो मैंने ना उसके ही मेरी ग्लू गन एकदम काम करते ख़त्म हो चुकी थी, तो इस तरह जी आप उससे भी स्टिक कर सकते हैं, इजीली हो जाता है। तो चारों साइडों में देखिए अच्छे से मैंने लगा दिया और सेंटर में कोई छेड़छाड़ नहीं करेंगे क्योंकि ऑलरेडी मेरे को तो बहुत सुंदर लग रहा है ये। और अंदर ना एक मैंने अंदर कपड़ा हम लगा देंगे इस तरह येलो कलर का, तो ये भी मेरे पास चमकीला सा पड़ा था। और अब जी जो ना नीचे से थोड़ा सा कपड़ा कम पड़ गया और मैंने फिर ना एक लेस लगा दी, वही लेस। और जी अब इधर ये हमारी जो है कार्डबोर्ड ट्यूब्स की डंडियाँ सी देखिए, इनको हम ऐसे डिवाइडर के तौर पे लगा देंगे। तो जी लीजिए ये बन गया हमारा, क्या बन गया, बैंगल बॉक्स बन गया। अगर हमने ये भी शगुन की चीज़ ही है जी, अगर हम किसी को देंगे इस तरह ना, तो देखिए लाख के चूड़ी कड़े डालकर तो ये हमारी बहुत ही प्यारी लगेगी, देखने वाला भी खुश हो जाएगा दिल की वाओ बहुत अच्छी आपने ये चीज़ करी है। तो इस तरह अगर हमारे घर में कोई फंक्शन है, किसी को मतलब गिफ्ट करनी है, तो हम इस तरह देखिए बैंगल बॉक्स सा बनाकर गिफ्ट कर सकते हैं। तो जी इधर लेस वगैरह लगा दी है और अंदर इस तरह हम लगा देंगे। अब जी अगर आपने ऐसे सिंपल रखना है तो भी सही लगता है, बट अगर थोड़ा सा इसको मतलब ट्रांसपेरेंट सा रखना है कि अंदर से दिखता रहे, तो आपने कोई भी नेट की चुनरी वगैरह आप यूज़ कर सकते हो। तो इस तरह देखिए अंदर की तरफ बस ग्लू गन लगानी है और जो भी चुनरी आपके पास है तो वो आप इस तरह लगा दीजिए। तो अब जी मैं आपको सारा सामान डालकर दिखाती हूँ। सारी चूड़ियाँ डाल दी और कॉस्मेटिक का कोई भी सामान आप डाल सकते हैं। और इधर पोटली की तरह थोड़ा सा रिबन लगाकर हम इसको बंद कर देंगे, तो ना भी ही हमारी ये चीज़ें निकलेंगी अंदर से। देखिए और कितनी ट्रांसपेरेंट है, अंदर से दिख भी रही है, कितनी प्यारी लग रही है। तो फ्रेंड्स देखिए कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है। तो आप इस तरह अपनी कोई भी रिश्तेदारी में गिफ्ट वगैरह दे सकते हैं। अगला जी देखिए इस तरह फिर फ्रेंड्स ये है, फिर अनार का डिब्बा है। तो अनार अब की दिवाली पे बहुत तरह के आए थे, छोटे बड़े हर तरह के आ रहे थे, तो खूब पटाखे चलाए हैं बच्चों ने। तो जी हम लेडीज़ हैं फिर सोचती हैं इन्होंने तो पटाखे चलाए इतने पैसे लगाकर, हम कबाड़ से ही पैसा वसूल कर लेते हैं। देखिए तो इधर काफ़ी मजबूत डिब्बा था। बस जी जब ये मैं ऊपर अपनी छत को साफ़ करने गई तो ये कबाड़ सा इकट्ठा करा, इतने मन में ख्याल आए कि ये बनाऊंगी वो बनाऊंगी, मतलब बिल्कुल भी नहीं फेंकने का मन किया। तो जी इधर मेरे पास एक टोटा सा पड़ा था वॉलपेपर का, तो ये ऑनलाइन मंगाया वो वॉलपेपर था, इससे काफ़ी DIY करे हुए हैं। पीस था छोटा सा तो मैंने अंदर की तरफ लगा दिया। फ्रेंड्स ये वॉलपेपर होता है, वाटरप्रूफ होता है, पानी वगैरह गिरने से इस पर कोई असर नहीं पड़ता, मतलब ये जल्दी से ख़राब नहीं होता। तो इसका पीस मैंने अंदर लगाया और बाहर मैंने थोड़ा सा कलर कर दिया है। तो बाहर की बाउंड्री पे थोड़ा सा ग्रीन एक्रेलिक पेंट कर दिया। एक्रेलिक पेंट फ्रेंड्स दोनों सेम से ही होते हैं, जो हमारे दूसरे पेंट है अभी मैंने यूज़ किए हैं मेटेलिक कलर और acrylic paint, but metallic colours में थोड़ी सी शाइन होती है, एक्रेलिक पेंट में थोड़ी शाइन नहीं होती, बट प्यारे होते हैं दोनों ही। अब जी इधर दिवाली पे जो भी हम ये जो धनतेरस पे सामान लाते हैं, तो ये टोस्टर लिया था, तो इसका भी ये डिब्बा बहुत सुंदर लगा, तो मैंने दो का सेट बनाना था। तो ये देखिए जी फाइनल लुक इसका। ये हम ऐसे शो पीस की तरह देखिए यूज़ कर सकते हैं। छोटी मोटी चीज़ें हैं हमारे घर पे, बच्चों के टॉय वगैरह है, तो उनको रख कर इस तरह डेकोर कर सकते हैं। कहीं भी कोई सी वो।